Never say never, nothing is impossible. हम यार कुछ भी अचीव कर सकते हैं हम अगर अपना दिमाग उस चीज के ऊपर लगाएं। ये स्वामी विवेकानंद जी के शब्द हैं। My name is Aman Dhattarwal. आज हम बात कर रहे होंगे अगले एक महीने के अंदर किस हिसाब से हम यार पढ़ाई करें जिससे कि हमारे अच्छे नंबर आ रहे हों। अच्छे नंबर का मतलब हमें यार 97% के ऊपर इस बार लाना होगा। भैया 97% इस बार पेपर ऑब्जेक्टिव है, बच्चे 500 में से 500 लेकर आ रहे होंगे। इंग्लिश जैसे सब्जेक्ट में भी 100 में से 100 नंबर आ रहे होंगे इस बार बच्चों के। एक महीना हमारे पास बच चुका है, 6 दिन प्रति सब्जेक्ट ही हमारे पास यार बचा हुआ है। ये जो ऑब्जेक्टिव पेपर है इसके कुछ प्रोज भी हैं और कुछ बहुत बड़े कॉन्स भी हैं। अगर उन कॉन्स का ध्यान हमने नहीं रखा, पिछले 6 साल से यार लाखों बच्चे हैं जो कि इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से गए हैं, बहुत अच्छे अच्छे स्कोर करे हैं। कभी यूं मत सोचना भैया 97 मेरे तो आज तक 80% नहीं आया, मैं कैसे करूंगा। ऐसे ऐसे बच्चे देखे हैं यार जिनके 67, 68% थे और बोर्ड एग्जाम में 95, 96% स्कोर किया है। क्योंकि एक फैक्ट है, इस फैक्ट को आप अपनी कॉपी में लिख लें। फर्क नहीं पड़ता आपके छठी में कितने आए थे, सातवीं में कितने आए, आठवीं में कितने आए, नौवीं में कितने आए, दसवीं में कितने आए, ग्यारहवीं में कितने आए, पर बारहवीं के बोर्ड एग्जाम में आपके आज तक के सबसे ज्यादा नंबर आएंगे। इसे आप स्वयं भी नहीं बदल सकते, आपको खुद पेपर छोड़ना पड़ेगा अगर नंबर कम लाने हैं तो। ये इतनी बड़ी रियलिटी है, ठीक है। हवा दादा बना रखा है इस पेपर का, हमें तैयारी भी सीरियसली करनी है। जिंदगी भर पूछते हैं बारहवीं में कितने नंबर आए, ठीक है, कहां कहां इसका फायदा होता है। कल को एमबीए करते हो वहां देखते हैं, फॉरेन एडमिशन में जाते हो उधर देखते हैं, ठीक है, और थोड़ा बहुत पूछते रहते हैं। वैसे अगर पूछोगे क्या फायदा है तो कोई फायदा नहीं है। खुद की सेल्फ रिस्पेक्ट पर बहुत बढ़ती है यार, आपके ऊपर भरोसा होगा। कल को कोई भी दूसरा एग्जाम देने जाओगे तो पीछे एक आपका फीडबैक होगा कि यार पहले भी फोड़ रखा है आगे भी फोड़ लेंगे, जेई भी पहले फोड़ा था आगे भी फोड़ लेंगे, नीट पहले फोड़ा था इस एग्जाम को भी फोड़ लेंगे। तो पढ़ाई स्वयं के लिए करनी है। ये अगला एक महीना ऐसे निकल जाएगा, अगले 8 महीने ऐसे निकल जाएंगे, कॉलेज आ जाएगा। डिस्ट्रैक्शंस को मारो काटा बड़े वाला, ठीक है। सबसे पहले यार मैंने यहाँ पे आज एक शानदार सी हमने टेबल बनाने की कोशिश करी है जिससे कि स्ट्रक्चर्ड वे में आपको चीजें पता चल रही हों। कौन सी बुक, बिल्कुल भी फालतू समय नहीं है हमारे पास। कौन सी बुक्स, कौन से वीडियोस, कितनी एमसीक्यू क्वेश्चन प्रैक्टिस, कितने सैंपल पेपर कहां से, और सबसे इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स, गड्ढे कहां हैं जहां पे आपके नंबर कट रहे होंगे। अब शुरुआत करने से पहले सबसे पहले cbse ने कुछ फ्री रिसोर्सेज हमें दे रखे हैं, आपको पता है तो गुड, नहीं तो मैं बता देता हूं। पहला फ्री रिसोर्सेज है यार ये cbse question bank class twelfth, बिल्कुल यही गूगल पे आप सर्च करना, पहले लिंक आएगी, क्लिक कर देना। अब इंग्लिश सारे सब्जेक्ट नहीं दे रखे हैं, कुछ सब्जेक्ट दे रखे हैं, जैसे कि इंग्लिश का दे रखा है। इंग्लिश आप देखोगे तो ये 100 पेजेस की पीडीएफ है जिसमें मात्र सिर्फ एमसीक्यूज हैं। जैसे कि द लास्ट लेसन हो गया, इसके ये सारे एमसीक्यूज दे रखे हैं और ये एमसीक्यूज अच्छे लेवल के हैं, मतलब बहुत लल्लू लल्लू क्वेश्चंस नहीं है। पहले इंग्लिश में क्या होता था यार, आपने अगर थोड़ा सा भी चैप्टर पढ़ा है, आप कुछ भी आंसर लिखते थे, कुछ नंबर मिल जाते थे। इन एमसीक्यूज को करके आप देखोगे तो आपको खुद रियलाइज होगा कि यार जो क्वेश्चन है और जो चार ऑप्शन है, वो चार ऑप्शन बहुत क्लोजली रिलेटेड है कि उसमें गलती करने की प्रोबेबिलिटी बहुत अच्छी है। स्पेशली आप फिर राइटिंग स्किल्स में देखो, उधर तो हमने हमेशा ही लिखा है। नया पैटर्न क्या है, आपसे पूछेंगे ये नोटिस है, इस नोटिस का अप्रोप्रिएट टाइटल क्या होना चाहिए, चार ऑप्शन दे देंगे और बहुत क्लोजली रिलेटेड होंगे। तो वहां पे जिस बच्चे ने सैंपल पेपर नहीं किए, जिस बच्चे ने एमसीक्यू क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करी, जिसने ढंग से डेप्थ में नहीं पढ़ा, वो बच्चा मार खा रहा होगा। जिसने अच्छे से पढ़ा है वो 100 में से 100 लाएगा। पहली बार इंग्लिश में बच्चों के 100 में से 100 अच्छी मात्रा में आ रहे होंगे। इसी प्रकार से बाकी सब्जेक्ट्स के हैं जो कि आप देख सकते हो। दूसरा क्या रिसोर्स है? दूसरा रिसोर्स है cbse ने एक एक सैंपल क्वेश्चन पेपर डाल रखा है सारे सब्जेक्ट्स का। यहां पे सारे सब्जेक्ट्स हैं, जैसे कि यही इंग्लिश अगर आप खोलोगे तो सैंपल क्वेश्चन पेपर और मार्किंग स्कीम क्या है। मार्किंग स्कीम तो इस बार बहुत आसान है, सारे क्वेश्चंस एक एक नंबर के हैं, कोई नेगेटिव मार्किंग है नहीं, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस आपके कॉम्प्रिहेंशन, लिटरेचर और आपके उस हिसाब से, तो आप कोई भी देख सकते हो, मेजोरिटी बच्चों पे इंग्लिश होता है सब्जेक्ट। तो ये आपका पूरा सैंपल पेपर एक यहां पर आ गया। पर ये तो एक सैंपल पेपर है, इस साल बहुत सारे करने पड़ेंगे, ठीक है। अब शुरुआत करते हैं इस टेबल को यार मैं भरना आपके साथ शुरू करता हूं। फ्री रिसोर्सेज के बारे में हमने बात कर ली cbse वाले। इंग्लिश कैसे पढ़ें? पिछले साल तक की पॉइंट ये होता था, गलती कहां पर होगी अगर आपने स्पेलिंग मिस्टेक कर दी, ट्यूशन की स्पेलिंग नहीं आती हमें, लूज और लू लॉस में फर्क नहीं पता हमारी स्पेलिंग में क्या डिफरेंस है। दूसरा, आपने अगर यार जो राइटिंग स्किल है उसके फॉर्मेट में गलती कर दी। अब इस साल लिखना कुछ है नहीं, गलतियां आपकी वहां होंगी जिस बच्चे ने सिर्फ ऊपर ऊपर से पढ़ा है वो गलत एमसीक्यू क्वेश्चंस के यार आंसर दे रहा होगा, नंबर उसके कट रहे होंगे। इन डेप्थ आपको स्टडी करनी है और ये ट्रू है लगभग हर एक सब्जेक्ट के लिए। ध्यान से सुनना इसको, एक और एग्जांपल से समझा देता हूं। फिजिक्स है, बहुत अच्छी बात क्या हुई, डेरिवेशन ही नहीं रटनी। सारे सीनियर परेशान थे पहले डेरिवेशन रट रट के, एनसीईआरटी की बैक एक्सरसाइज कर करके, सॉल्व्ड एग्जांपल्स कर करके, जो कि अच्छी बात है, करने चाहिए थे। क्यों? क्योंकि पहले सीधे उठ के आ जाते थे एज इट इज। केमिस्ट्री में तो ऑर्गेनिक में यूं बोला जाता था कि कोई भी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का क्वेश्चन एनसीईआरटी के बाहर नहीं आता, सारे के सारे सीधे उठ के आते हैं। अब इस साल पेपर ही एमसीक्यू कर दिया है और आप लोग फंसोगे कहां? हम फंसेंगे केस बेस्ड स्टडी जो क्वेश्चन आपके आते हैं, क्योंकि उसकी प्रैक्टिस एनसीईआरटी बुक में भी नहीं है, उसकी प्रैक्टिस किसी नोट्स के अंदर भी नहीं है।
समझ में आया हमें? एसर्शन रीजनिंग में हम फंस रहे होंगे। तो इनकी जिस बच्चे ने प्रैक्टिस नहीं करी, चाहे हम इंग्लिश की बात करें, केमिस्ट्री की बात करें, मैथमेटिक्स की बात करें, फिजिक्स की बात करें, कंप्यूटर साइंस की, इकोनॉमिक्स की, वहाँ वहाँ हम गलती का स्कोप दे रहे हैं। And don't aim for 97, 97 पूरा एक मान के हर सब्जेक्ट में 100 का टारगेट लो। क्यों नहीं कर सकते? जरूर कर सकते हैं। ये छह दिन है, साथ में सब्जेक्ट्स के बीच में भी आपको समय मिलेगा। पर अब वो टाइम आ गया जब दिन के 8-10 घंटे तो मिनिमम हमें यार लगाने पड़ेंगे। अब इंग्लिश में किताबें कौन सी पढ़नी है? बुक्स पढ़ने से पहले वीडियोस देखेंगे, यूट्यूब के ऊपर काफी सारे वीडियोस हैं, ठीक है। आप यार इंग्लिश ऑलरेडी बहुत स्ट्रांग है, आपको लगता है बुक से ही मैं सीधा समझ लूंगा, वो ठीक है। बाकी आप वीडियोस यार देख सकते हैं, समरी वीडियोस होते हैं, इसमें समरी होती है प्लस लाइन बाय लाइन आपको बुक रीडिंग करा देंगे कि भाई कहाँ कहाँ आपके मेटाफर वगैरह सिमिलीज ये सब आ रहे हैं। इसकी यार ऑलरेडी एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप कोई भी देख सकते हो, हमने अपनी कक्षा चैनल पे बना रखी है। 28 वीडियोस हैं, हर एक वीडियो के अंदर पहले चैप्टर समरी, उसके बाद हर एक चैप्टर को लाइन बाय लाइन रीडिंग करके दिखाया गया है, फिर साथ में राइटिंग स्किल्स वगैरह उनके बारे में भी बताया गया है, ठीक है। तो आप चैनल पे जाके ये सारे रिसोर्सेज देख सकते हो, ठीक है। दूसरी चीज पे आते हैं, बुक्स। इसमें यार वही है, एक तो फ्लेमिंगो करनी है प्लस विस्टास करनी है। एमसीक्यू प्रैक्टिस, अभी मैंने आपको बताया 100 पेजेस की वो पीडीएफ जो cbse ने दे रखी है वो आप कर सकते हो, नहीं तो आपके बगल वाले स्टेशनरी में जो आपको किताब अच्छी लगती है आप वो उठा के पढ़ सकते हो। सैंपल क्वेश्चन पेपर्स यहां पे मैं लिख देता हूं, वेरी इंपॉर्टेंट। जिस बच्चे ने यार यहां पे कमी दी वो सोच लेना आप 100 नहीं आएंगे, या तो 98, 97, 96, ऐसा नहीं है कि 90 से ऊपर नहीं ला पाओगे, 90 से ऊपर आ जाएंगे। रेस है यहां पे 97, 98, 100 लाने की, ठीक है। और 100 को ही टारगेट करना है, उससे छोटा मत करना। चाहे आज तक आपके 60 नंबर आए हों, टारगेट बड़ा लो, टारगेट बड़ा लो। Sample papers at least 10, minimum 10 plus आपको करने ही करने हैं इस साल। पिछले सालों में मैं नहीं कहता था, इस साल मैं कह रहा हूं 10 प्लस आपको इंग्लिश में करने हैं। कहां के करो? बगल वाली स्टेशनरी से जो आपको पसंद आए वो यूज कर सकते हो। मेरी पर्सनल फेवरेट मुझे इस साल ओसवाल बुक्स लगी, ठीक है। इनके यार लिमिटेड नंबर ऑफ क्वेश्चंस थे, अच्छे क्वालिटी के क्वेश्चंस थे। हम अपनी कक्षा पे जो एमसीक्यू सीरीज पूरी करा रहे हैं उसके अंदर भी यार इस बुक को रेफर कर रहे हैं। तो सैंपल पेपर्स आपको जरूर करने हैं। की पॉइंट्स की अगर बात करें, डेप्थ में पढ़ना, एमसीक्यू प्रैक्टिस जरूर करके जानी है, हर एक चीज की राइटिंग स्किल्स की भी करके जानी है आपको, ठीक है। So they were the key points. English का जो पेपर है हमारा 40 मार्क्स का आएगा। कितने मार्क्स का आएगा? ये हमारा पेपर आएगा 40 मार्क्स का। और जनाब यूजुअली इंग्लिश को कितना समय चाहिए होता है? आपके 12 से 13 दिन आपको लगाने होते हैं, 12 टू 13 डेज। अगर आप इसमें यार अच्छे से पढ़ाई करना चाहते हो, काफी आपके सीनियर होंगे जो कि बोलेंगे भाई 5-6 दिन में भी पढ़ाई हो जाती है, हो जाती होगी, पर यूजुअली 12 से 13 दिन। तो आप बोलोगे बिल्कुल समय नहीं है, तो हर दिन यार आपको रात को 15-15 20-20 मिनट एक एक चैप्टर समरी को देना स्टार्ट करो। फिर जैसे ही हमारी अभी डेट शीट आएगी तो पेपर से पिछले 5 दिन जो होंगे यार वो हम डेडिकेटेडली इंग्लिश को दे रहे होंगे और आप बहुत अच्छा करके आएंगे, ठीक है। केमिस्ट्री की हम यार बात कर लेते हैं, कितने नंबर का पेपर आएगा? 35 नंबर का पेपर आएगा Term 1 का, सिमिलरली Term 2 का 35 का, 15-15 के प्रैक्टिकल आ रहे होंगे, ठीक है। तो ये जो 35 मार्क्स का पेपर है इसमें यार सबसे पहले अंडरस्टैंडिंग कहां से करनी है, वीडियोस कहां से देखने हैं, आप यार जो आपको टीचर पसंद हो उनके देख सकते हो। बाकी हमने यार यहाँ पे बना रखे हैं, ये आपके ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की पूरी प्लेलिस्ट है, बहुत ही शानदार प्लेलिस्ट है। जो चीज 10 घंटे में पढ़ानी होती थी 4-5 घंटे में डिटेल पढ़ाई है बिना चीज को छोड़े हुए। पहले 11th का रिकैप कराया, जैसे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में थोड़ा सा पढ़ना होता है पुराना, और फिर बाद में 12th पूरी पढ़ाई हुई है। इसी प्रकार से फिजिकल आपकी केमिस्ट्री है वो सारी पढ़ा रखी है। अब ये हो गए आपके वीडियोस। चैनल यार अपनी कक्षा है, not Aman Dhattarwal. नोट्स आपको करने हैं, बुक्स में नोट्स आपको करने हैं। देखो एनसीईआरटी आपके पास पढ़ने का टाइम है, ऑलरेडी पढ़ चुके हो, वेल एंड गुड। पर आप वो बच्चे हो कि भाई हम तो जेईई नीट की तैयारी कर रहे थे, या फिर मैंने अभी बोर्ड की तैयारी स्टार्ट करी है, जेईई नीट में मैंने एनसीईआरटी नहीं पढ़ी, क्या अब पढ़ूं पूरी एनसीईआरटी? सीधे नोट्स कर लो। ये नोट्स में ए टू जेड सारा का सारा कवर्ड है। कहां है भैया ये नोट्स? वापस आप इधर जा रहे होगे, इधर अगर हम क्लिक करें class twelfth chemistry notes search कर लेना, मैथ्स अपनी कक्षा आगे लगाओगे, ये पहली जो लिंक आएगी इस पे आप क्लिक करो। 14 वीडियोस हैं, सारे के सारे जो चैप्टर हैं ए टू जेड कंप्लीटेड हैं, hand written notes, minimum pages में मैक्सिमम आउटपुट, बहुत प्यारे नोट्स हैं, लाखों बच्चे इन्हें देख चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट चीज MCQ practice, case study base पक्का करने हैं, असर्शन रीजनिंग करना है। केमिस्ट्री पेपर हमेशा से यार पिछले 5 साल का ट्रेंड देखोगे सबसे आसान पेपर होता है बोर्ड एग्जाम में। अब इस साल एमसीक्यू है, थोड़ा देखना पड़ेगा, पर फिर भी जेईई मेन में भी आप देखोगे केमिस्ट्री सबसे आसान पेपर है। इस साल का भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं केमिस्ट्री इन सब में सबसे आसान पेपर आ रहा होगा, पर तैयारी पूरी रखनी है यार, इनऑर्गेनिक वगैरह मिला के सिलेबस बड़ा हो जाता है इसका। तो इसमें आपके केस स्टडी बेस्ड जो हैं, असर्शन रीजनिंग वाले क्वेश्चंस हैं, ये हर चैप्टर के आपके यार जरूर होने चाहिए। sample पेपर आप 5 प्लस भी कर लोगे उस वाल के काफी हैं, या फिर जो भी आप यहां से करना चाहते हो, पर 5 प्लस आपको यार जरूर करने हैं, ठीक है। इससे यार हमें आदत हो रही होगी, बिल्कुल समय नहीं लगेगा, छोटे-छोटे पेपर हैं। की पॉइंट्स आपके क्या हैं? एज सच कोई मेजर की पॉइंट्स नहीं है, बस एनसीईआरटी या फिर इन नोट्स के बाहर का कुछ पढ़ने की आपको बिल्कुल जरूरत नहीं है। मेन फोकस आपका नोट्स के ऊपर होना चाहिए। नोट्स अगर आपने कंठस्थ कर लिए तो ये एमसीक्यू प्रैक्टिस भी बहुत दड़ई दड़ई हो रहे होंगे, ठीक है। कुछ सोचना नहीं पड़ेगा इसमें कि ये 4 इंग्लिश में जैसे ऑप्शन थे इनमें से कौन सा सबसे एक्यूरेट लग रहा है, नहीं, राइट एंड रॉन्ग आंसर है यहाँ पे, ये बल जल्दी जाएगा, ठीक है। की पॉइंट्स, डिस्कस कर चुके हैं। मैथमेटिक्स की अगर हम बात करें, अच्छा यार एक चीज और, अगर कोई ऐसा बच्चा है भाई मैं तो 99 पे ही सोच ही नहीं सकता, 100 ही चाहिए, तो वैसा बच्चा एग्जाम्पलर के क्वेश्चन सॉल्व कर सकता है। अब एग्जाम्पलर थोड़ा जेई लेवल की चीज हो जाती है, पर ये एनसीईआरटी ने खुद बना रखी होती है। आप गूगल सर्च करोगे पीडीएफ फॉर्मेट में cbse की वेबसाइट पे मिल जाती है, एनसीईआरटी की वेबसाइट पे मिल जाती है। उसके बस एमसीक्यू क्वेश्चंस कर लेना, वो भी सिंगल करेक्ट वाले, थोड़ा लेवल हाई होगा पर ऐसी कुछ भी नहीं बचा पढ़ने के लिए तो पढ़ लिया हमने। मैथमेटिक्स की अगर हम बात करें, एनसीईआरटी कर लो अपने अच्छे से। अगर आपने देखो यार तीन चीजें हैं जिस जो भी आपने करी है, आप या तो सिर्फ एनसीईआरटी करो प्लस पीवाईक्यूज आपने कर ली हो। अब पीवाईक्यूज पिछले साल तक सेंस बनाता था, इस साल बिल्कुल सेंस नहीं बनाता, तो इसकी जगह क्या कर रहे हो, अगर आपने एनसीईआरटी कर ली है प्लस आपने एटलीस्ट 10 सैंपल पेपर्स कर लिए हैं, दिस इज ऑल्सो गुड, इससे भी काम बन जाएगा। कोई ऐसा बच्चा है जिसने आर डी शर्मा या आर एस अग्रवाल कर ली है, बहुत बढ़िया, उससे भी काम चल जाएगा। आप भी अपने साथ में कुछ प्रीवियस ईयर, 5-6 प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर सकते हो। कोई ऐसा बच्चा है जिसने यार एनसीईआरटी करी है, साथ में एनसीईआरटी की एग्जाम्पलर कर ली है, वेरी गुड, इससे भी काम चल जाएगा, पर एटलीस्ट 5 से 6 सैंपल पेपर्स जरूर करने हैं आपको। इन तीनों में से जो भी आप कर रहे हो, everything is fine, this is very good, this is very good, this is also good. मतलब इससे भी आप 100 लेके आ सकते हो, बस 10 सैंपल पेपर आपको जरूर निकालने हैं। वीडियोस आप कहां से देख सकते हो? ऑनलाइन में जो टीचर आपको पसंद है यार आप उनसे पढ़ सकते हो। बाकी एक 73 वीडियोस की पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है जहां पे आपकी मैथमेटिक्स कवर्ड है और इतनी डेप्थ तक कवर्ड है, जैसे कि फॉर एग्जांपल रिलेशन फंक्शन है, उसका यार वन शॉट में हमने 1 घंटे में पढ़ाया, साथ में एनसीईआरटी की जो एक्सरसाइज है उनके सॉल्यूशंस मिल गए। सिमिलरली इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री, सारे के सारे एक्सरसाइज 3.2, 3.3 हर एक के सॉल्यूशन बता रखे हैं। फिर आपकी एग्जाम्पलर जो बुक है उसके भी सॉल्यूशंस बताए हैं हमने, जैसे कि ये एग्जाम्पलर है कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी, तो एग्जाम्पलर पूरी सॉल्व करके वो भी सॉल्यूशंस हैं। तो आप चाहो तो खुद कर सकते हो, नहीं तो सॉल्यूशन बुकलेट्स आ सकती हैं, वो खरीद सकते हो मार्केट से, इन वीडियोस को देख सकते हो, ठीक है। रिसोर्सेज बहुत सारे हैं, अब आप पढ़ने लगोगे सब हो जाएगा। एमसीक्यू प्रैक्टिस वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, क्योंकि हमें देखना है। एनसीईआरटी के क्वेश्चंस कर लेना यार, बेसिकली यूं होगा एक क्वेश्चन दे देंगे और आपको सीधा आंसर नीचे 4 दे रखे होंगे, तो क्वेश्चन सॉल्व करना आपको आना चाहिए, स्टेप के मार्किंग नहीं होंगे पर फाइनल आंसर आपको निकालना आना चाहिए। क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना, सैंपल पेपर अगर ये दो बुक करी हैं तो 5 से 6 ठीक है, अगर सिर्फ एनसीईआरटी करी है तो जनाब आपको 10 प्लस सैंपल पेपर्स करके आने हैं। की पॉइंट्स क्या है, की पॉइंट्स क्या है? एज सच कुछ की पॉइंट्स नहीं है, प्रैक्टिस जरूर करना है आपको, ठीक है। ये तीनों में से कोई भी एक चीज 100% तक निकालनी है। एक चीज ध्यान रखना, सिलेबस एक बार करना कोई बड़ी बात नहीं होती, उसकी 5 से 6 बार रिवाइज करना मेन चीज होती है। अगर आपने नोट्स कर लिए बहुत अच्छी बात है, पर ये नोट्स 3-4 बार पढ़े हों, रिवाइज करे हों, फिर जब आप एक एक बार सैंपल पेपर भी देते हो तो वहां पे मल्टीपल रिवीजन और होते रहते हैं। एक एक सैंपल पेपर में एक छोटा क्विक रिवीजन पूरे सिलेबस का, ठीक है। लंबा खींच रहा हूं मैं थोड़ा सा वीडियो को। फिजिक्स की अगर हम बात करें जनाब, तो फिजिक्स में आपके यार नोट्स हमने यार बना रखे हैं, उन नोट्स को आप एक्सेस कर सकते हो। बहुत ही प्यारे नोट्स हैं। कहां पर हैं? यहां पर हम जाएंगे, class twelfth physics note search करना, अपनी कक्षा आगे लगाओगे। ये 13 चैप्टर हैं, प्रिंटेड नोट्स हैं, सबसे कम जगह में यार प्रिंट निकालोगे, पूरा काम खत्म हो रहा होगा। एनसीईआरटी की बुक पढ़ने की आपको जरूरत नहीं पड़ रही होगी। वीडियोस आपको जिन टीचर के अच्छे लगे यार वो आप देख सकते हो। हमने एक छोटी सी प्लेलिस्ट बनाई है, उसमें 2-3 चैप्टर अभी हैं, 3-4 और डालने हैं, तो वो बीच में रुक गई थी क्योंकि हमने यार दूसरा काम स्टार्ट किया था। पर जितने चैप्टर्स हैं वो बहुत प्यारे से एक्सप्लेन्ड हैं, आप दोबारा अपनी कक्षा चैनल पे जाके उन्हें देख सकते हो अच्छे से, ठीक है। और अब मुझे पता है आप लिखोगे भैया उसको प्लीज़ कंप्लीट कर दो, मेरे को जैसे ही सांस मिलेगा मैं कर दूंगा, नहीं तो किसी दूसरी फैकल्टी से यार मैं वो चीज़ करवा दूंगा, ठीक है। वीडियोस मैं आपको मैंने बताया जो आपको ठीक लगे। एमसीक्यू प्रैक्टिस, अब एमसीक्यू प्रैक्टिस में एक बार खोल के देखना, फिजिक्स हमारा सबसे डिफिकल्ट पेपर आया है आज तक का। यह भी दोबारा 35 नंबर का होता है, पिछले आप 4-5 सालों में देखोगे पांचों में सबसे मुश्किल बच्चों को फिजिक्स लगता है। अब ये एमसीक्यू फॉर्मेट में आएगा तो न्यूमेरिकल्स होंगे, केस स्टडी बेस्ड में कुछ भी एक सिनेरियो होगा जिससे 5 रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। अगर वो सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चन आपने पहले कर रखा है तो आप कर दोगे, वरना हो सकता है हम अटक जाएं। एक ऐसा केस स्टडी दे दिया, आपको ज्यादा नॉलेज नहीं है उसके बारे में, आप नहीं कर पा रहे सॉल्व, हमारे 2-3 नंबर का नुकसान हो जाए, ये नहीं चाहिए हमें। तो case study based questions very important, assertion reasoning वाले क्वेश्चंस वेरी इंपॉर्टेंट, अलग से प्रैक्टिस जरूर करनी है, 100% करनी है। पहले हम कहते थे कि यार फिजिक्स में जिस बच्चे ने एनसीईआरटी का बैक एक्सरसाइज कर लिया, सॉल्ड एग्जांपल्स कर लिए, उसको कोई नहीं रोक सकता, वो बहुत अच्छा स्कोर कर रहा होगा। कोई भी बाकी जो यार साइड में पैरेलल बुक्स होती हैं बिल्कुल नहीं करनी होती थी। अब नोट्स पढ़ लिए एनसीईआरटी की जगह, वेरी गुड, पर अलग से क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी पड़ेगी इस साल, ठीक है। तो वो सैंपल पेपर्स के माध्यम से आप कर सकते हो, एमसीक्यू क्वेश्चन प्रैक्टिस अलग से कर सकते हो, ठीक है। अब विडंबना देखो, अगर आप यहाँ पे वेबसाइट देखोगे ना, जो इन्होंने फ्री रिसोर्सेज दिए थे, बस इसमें फिजिक्स नहीं दिया, केमिस्ट्री भी दिया है, इंग्लिश भी दिया है, मैथमेटिक्स भी दिया है, बस फिजिक्स नहीं दिया। तो इसके लिए यार जो भी मार्केट से आपको रिसोर्स लेना हो वो आप ले सकते हो, ठीक है। सैंपल पेपर्स कितने करने हैं? अराउंड वही 5 टू 6 सैंपल पेपर्स आप कर सकते हो। दोबारा मेरे को सवाल ठीक लगता है, आपको जो ठीक लगे आप वो ले सकते हो। की पॉइंट्स की बात करें पहले से सोच के रखना यार, थोड़ा सा डिफिकल्ट पेपर आएगा। एमसीक्यू प्रैक्टिस आपको एक्सटेंसिवली करनी है, एक्सटेंसिव तैयारी आपको जनाब यहां पर करनी होगी, जो भी हमारा Term 1 में सिलेबस आ रहा है। देखो आधा सिलेबस है, निचोड़ के रख दो इसको, ठीक है। कंप्यूटर साइंस की बात करें, कंप्यूटर साइंस में यार कंप्लीट सिलेबस आपका यार पढ़ा रखा है, कहां पढ़ा रखा है मेरे को भी देखने दो, इधर पढ़ा रखा है शायद, ठीक है। तो ये पाइथन फॉर क्लास ट्वेल्थ, ये पूरी एक 25 वीडियो की प्लेलिस्ट सीरीज है, दोबारा अपनी कक्षा चैनल पर डली हुई है, इसे ए टू जेड आप देखें, इतना यार आपके लिए सफिशिएंट होगा, ठीक है। उसके बाद सिमिलरली आपके पास रिसोर्सेज हैं cbse की वेबसाइट पे। जैसे ही हम cbse में गए, ट्वेल्थ कंप्यूटर साइंस, इस पे आप क्लिक करोगे आपको कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस यहाँ पे मिल गई। वाह जी वाह, मज़े आ गए, ठीक है, मज़े आ गए। इस क्वेश्चन प्रैक्टिस को आप देख सकते हो। अब आपके भाई यूं है कि भाई यहाँ पे तो सिर्फ एक एक आंसर दे रखा है ना ऐसे कि भाई करेक्ट आंसर कौन है, पर मेरे को एक्सप्लेनेशन वगैरह भी चाहिए, तो फिर आप यार मार्केट से कोई किताब रेफर कर सकते हो, ठीक है। वो सारी चीज़ें यार अवेलेबल हैं। तो कंप्यूटर साइंस के केस में वीडियोस यार अपनी कक्षा पे डाल रखे हैं, कंप्लीट प्लेलिस्ट। इसमें यार बुक्स यार मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करना चाहूँगा, जो आपके कॉलेज में सॉरी स्कूल में चलती हैं उनको आप रेफर कर सकते हो। 2-3 बुक्स हैं, पर जब हमने यार अपनी पढ़ाई करी थी हमारे स्कूल ने उन बुक्स को पढ़ने के लिए मना किया था, तो कभी मैं उन बुक्स के थ्रू पर्सनली नहीं गया, तो इसलिए मैं उस पर अपना स्टेटमेंट नहीं देना चाहूँगा, ठीक है। उन बुक्स को हमने भी रेफ़र किया है जब आपकी ये सीरीज़ वीडियोज़ वगैरह बन रहे थे, पर हमने और कुछ बने हुए नोट्स भी, आ, रेफ़र करे हैं जो कि यार हमने अपने अलग-अलग दोस्तों वगैरह से करके, ठीक है। पॉइंट बीइंग, जो आपकी किताब चल रही है स्कूल के अंदर उसको आप रेफर कर सकते हैं। 2-4 हैं, सुमित्रा अरोड़ा वगैरह हैं, 1-2 स्कूलों में कुछ और चलती हैं, जो आपको ठीक लगे। एमसीक्यू प्रैक्टिस है, very important, very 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 important, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे sample papers super very important, ठीक है। मिनिमम से मिनिमम यार आपको 7 से 8 सैंपल पेपर करके जाने हैं, 10 कर लेते हो तो और अच्छा, क्योंकि यार यहाँ पे आपको काफ़ी जगह गलती मिल रही होगी, ठीक है। एक चीज़ का ध्यान रखना, ऐसी पब्लिकेशन लेना जहाँ पे ज़्यादा प्रिंटिंग मिस्टेक ना हो। काफ़ी बार आप कंप्यूटर से रिलेटेड जो भी सैंपल पेपर्स लेते हो उनमें बहुत सारे आपको प्रिंटिंग मिस्टेक लगते हैं, तो वो यार ध्यान हमें रखना है। आपको ठीक लगे आप जिसके साथ जाना चाहो चले जाओ, पर यहाँ ध्यान रखना स्पेलिंग मिस्टेक आपको काफ़ी पब्लिकेशंस में मिलेंगी, मैंने पर्सनली देखा है। की पॉइंट्स की बात करें, it is same, sample questions, sample papers, they are very important. I hope यार हमने सारी चीज़ें डिटेल में कवर करी होंगी। कितने सैंपल पेपर्स आपको चाहिए, ये पूरी स्ट्रैटेजी इस हिसाब से है कि मान लो आपका गोल है 97% प्लस लेके आना, ठीक है जनाब, हर एक सब्जेक्ट में आपको 100 का एम करना है और गलती से कहीं पे कोई क्वेश्चन छूट गया तो यार 97 पे एग्रीगेट सेटल कर लेंगे। मेरी मान के चलो आपका अगर डीयू की कट ऑफ की बात करें, इस बार आपने जैसे ही देखा होगा चार कॉलेजेस थे 100% कट ऑफ के साथ स्टार्ट हुए। मैं पर्सनली बोलूंगा 97 भी नहीं, इसको 98 कर दो, समथिंग 99 कर दो, राइट। डरना बिल्कुल नहीं है, डिस्ट्रैक्शंस को साइड में रखो, एक लंबी अच्छी सांस लो, बिलीव अपने ऊपर रखना है, उस कमल के फूल की तरह जो कि कीचड़ में रह के भी यार एकदम साफ रहता है, गीला नहीं होता। आपके रस राउंड में भी बहुत सारे नेगेटिव एलिमेंट्स होंगे, आपको इग्नोर करना है, एक कान से सुनो दूसरे से निकाल दो। कोई भी चीज जो कि अगले एक महीने में आपको अपने गोल की तरफ जाने से रोक रही है, हिंड्रेंस प्रोड्यूस कर रही है, उसको साइड में करना है। टाइम टेबल शेड्यूल बनाना स्टार्ट करो, फोन के आग लगा दो, फालतू चीजें देखना बंद करो, भाई बहनों से लड़ाई से फर्क नहीं पड़ता, कौन सा दोस्त बात कर रहा है, व्हाट्सएप पे क्या डाल रहा है, बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता, घर वाले आपस में लड़ रहे हैं उससे भी बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता हमें। हमें सिर्फ फर्क इससे पड़ता है क्या मेरा सिलेबस हो गया, क्या मैंने वीडियो देख लिए, क्या मैंने किताबें पढ़ ली, क्या मैंने पेपर कर लिए, क्या एमसीक्यू क्वेश्चन प्रैक्टिस हो गई, हर एक चीज के हम यार टिक करते जाएं। ठीक है जनाब। तो इसी के साथ यार आज के दिन इतने सारे रिसोर्सेज हैं, ठीक है, अब बच-, सभी बच्चों के पास ये अवेलेबल है, तो जो पढ़ने वाला बच्चा है उसके लिए यार लॉटरी लग गई है, ठीक है। तो अगर आप डेडिकेटेड पढ़ने वाले बच्चे हो आप बहुत अच्छा कर जाओगे, पर अगर आप वो बच्चे हो जो डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं तो ये सारी चीजें खराब हो जाएंगी आपके लिए, नेगेटिव में जाएंगी, ठीक है। आज तक नहीं आए होंगे पर इस साल आएंगे, ये फैक्ट है, मान लो मेरी तरफ से शब्द हैं। बारहवीं में आपके आज तक के सबसे ज्यादा नंबर आएंगे, इसे आप स्वयं चाहकर भी नहीं बदल सकते। अब जैसे ही आपकी जनाब डेट शीट आ रही होगी तो डिटेल्ड किस दिन आपको क्या पढ़ना चाहिए, एक मैं प्रपोजल साथ बना के वीडियो दूंगा, उसको आप रेफर कर सकते हो, जिससे कि यार आपकी अच्छे से पढ़ाई हो रही हो। कोशिश करो दिन में मैक्स यार दो सब्जेक्ट लेके जाओ, तीसरा सब्जेक्ट मत लो, एक सब्जेक्ट पढ़ते हो, दो सब्जेक्ट, तीन सब्जेक्ट मत करो, ठीक है, जिससे डेडिकेटेडली सारी इंटेंसिटी एक जगह पे लग रही हो, सिलेबस हमारा खत्म हो रहा हो। आठ से दस घंटे की मिनिमम सिटिंग स्टार्ट कर देना जनाब। एक अपना लक्ष्मण रेखा बना लो, उसके अंदर कोई नहीं आएगा। इसका मतलब ये नहीं है कि आपने कमरा लॉक कर लिया, बैठ के मोबाइल पे गेम खेल रहे हो, पेरेंट्स आराम से देख सकें, पर उस रूम के अंदर कोई डिस्टर्ब करने नहीं आ रहा है। आप उस रूम से बाहर नहीं जा रहे अनटिल अनलेस आपको खाना नहीं खाना, थोड़ा सा रिलैक्स करना है पाँच दस मिनट का। पच्चीस मिनट अगर पढ़ाई कर रहे हो तो पांच मिनट रेस्ट लो। पच्चीस मिनट, ये एक रिसर्च हो रखी है, पच्चीस मिनट तक हमारा अच्छा फोकस रहता है, उसके बाद हम थोड़ा सा यूं थकना स्टार्ट होते हैं। जैसे ही थकना स्टार्ट होते हो, वैसे तो अभी तक ऑलरेडी सबकी सिटिंग दो घंटे तीन घंटे की हो गई होगी, जिस बच्चे की जीरो सिटिंग है वो पच्चीस मिनट की सिटिंग ले, पाँच मिनट का रेस्ट ले। अगर आपकी यार तीन घंटे की सिटिंग है तो तीस, तीन घंटे बैठो, फिर बीस पच्चीस मिनट का रेस्ट ले लो। इस प्रकार से जनाब आपको आगे मेहनत हमें करनी होगी। रगड़ोगे नहीं अपने आप को तो ये सेम मेहनत है ना, तीन साल बाद आपको करनी पड़ेगी।
ये एक फैक्ट है, ठीक है। 24-25 साल की उम्र में हर कोई भाग रहा होता है, हर कोई पैसा कमाना चाहता है घर के खर्चे चलाने के लिए। प्रश्न ये है कि आप कौन सा काम कर रहे हो, एक ऐसा जिसमें आपका मन लगता है, ठीक है, या एक ऐसा जो कि बस आपको करना पड़ रहा है क्योंकि यार आपके ऊपर कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जो आपको करनी है। पूरी आपकी ज़िंदगी की डेस्टिनी आप डिसाइड कर रहे हो, आप एक हसलर हो। एक्सक्यूजेज मत बनाना कि इस कारण की वजह से मैं नहीं कर पाया। कोई सुनने में इंटरेस्टेड नहीं है, डेढ़ सौ करोड़ की पॉपुलेशन हो गई हमारी, राइट। इनफैक्ट हंसेंगे आप पे, आप एक्सक्यूज बनाओगे तो। बिलीव इन योरसेल्फ। तब तक के लिए love you all, take care, see ya. ये सारे के सारे वीडियोस जो जितने भी थे या बुक्स थे, फ्री रिसोर्सेज थे, हर एक मैंने खोल खोल के बताया, क्योंकि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कितने लिंक दूंगा, कंफ्यूज ना हो जाओ आप। जो आपको सैंपल पेपर अच्छे लगे वो आप देख सकते हो। ये किताबों जितनी हैं उन सब के लिंक मैं फिर भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, जिन्हें आप देख सकते हैं। तब तक के लिए love you all, take care, see ya, bye bye.